नमस्कार आजे आपणे मा चामुंडाना महात्म अने एमनी पूजा अर्चना तेमा जुत्पत्ति अंगे वाद करीशू माता चामुंडा शक्ती स्वरूपा तरीके पुजाईचे चामुंडा चामुंडी अने चंडीका तरीके पर ओल्खाईचे 64 जोगणियों के 81 तांत्रिक देवियोंना मुख्य अधिस्टात्री देवी गडाईचे माता दुर्गानू आज स्वरूप से चंड अने मुंड नामना बे महाद देत्योय देवी भगवती उपर आक्रमन करियों क्रोध थी माता देवी नी भुकुटी खेंचाई जमा थी एक अत्यंत भयानक देवी काली का पैदा थे चंड अने मुंड दैत्यराज शुम्बना महापराक्रमी युद्धाव होता तेमनी साथे बिशन युद्ध करिने चंड तेमज मुंड ने बाण पास्ती बांधी ने काली देवी भगवती जगदंबा समक्ष रजु करें युद्धमा परास्तकरी ने तेमनु बलिदान अप्पमाते मा काली का तेमने भगवती जगदंबा समक्ष लईया वया थे मा काली ये तलवार थी चंड अने मुंड ना माथा कापी नाख्या अने पछी आनंध थी तेमनु लोई पीवाला गया काली का मतानु आ पराक्रम जोईने भगवती जगदंबा अत्यंत प्रसंन तया देवताओने रंजाडता आत्यंत बढ़वान दानाओनों वद करी कालिये देवताओने भायवुक्त करेया। माँ जगदंबाये कायूं कालिका तमें देवताओनों महानकारिय सिद्ध करियो छे। हुँ तमने श्रेष्ट वर्दाना पोछे। चंड अने मुंड नो वद करवा थी। जगत मां तमें चामुंडा तरीके और खाशू। त्यार बाद शुम्बनी आग्न्या थी। मैदान मा उत्रेल महाप्रतापी दैत्य रक्तबीजुनों संहार भगवती जगदंबाये करे। त्यारे देवी चामुंडा रक्तबीज न शर्विर मा थी निकलतु तमाम रुदिर पीता राया और छेवटे महाप्यंकर दानाव रक्तबीजुनों संहार थे। हिमाचल प्रदेश ना कांगडा जिल्लामा बंकर नदीना तर्ट पर स्थित चामुंडा मंदिर एकावन शक्ति पिठोमानु एक्छे। आ पौरानिक कथा अनुसार आ स्थान पर सती ना उच्छेदित देहमा थी चरन इतले के पंग पड़े आता है। चामुंडा देवी मंदिर भगवान शिव और शक्तिनु स्थान चे। आयां शक्तिन्डीनों पाठ करवो, समांबलवो, अथवा सम्भळवो, यह मानिक रुपा मिलवानों श्रेस्ट मार्ग चे। आ पाठ समांबलवा, अथवा सम्भळवानों बदोज प्लेश्ट दूर थाई चे। श्लोक मुझा जोईये तो जारे कोई विग्णो तमने घेरीवळया होई। त्यारे सर्वा बाधा प्रशमन त्रैलोक क्या स्चकिलेश्वरी एव मेवत त्वया कार्यम अस्मत वैरी विनाशनम। मारा सव वेरी, मारा सव दुष्मनों नाश थाई ते प्रकार्नी या प्रार्थनाचे आगलेवू कहेचे के सर्वा बाधा विनिर्मुक्ता, धनधान्य सुतान्वितह, मनुष्या मत प्रसादेन भविष्यती नसंचय ह। चंडी कवचम माथी आँ श्लोक लिध्या चे। ओ नमस्चंडी कावी चे। ये पड़ एक एव श्लोक चे। कि जे तमने कोईपन प्रकार्नों भवय, कोईपन प्रकार्नों शत्रू सामेनों तमारों संघर्ष होई। तो आँ श्लोक नो पठन करवाती ये शत्रूभैसा में खुब मोटू रक्षडा पेचे। ओम महाबले महोच्चाये महाभयविनाशनीम् त्रायमाम देविद रुष्पेक्षे शत्रूनाम भवयवर्धिनीम् आ माचामुंडानी प्रार्थनानों स्लोक चे। माचामुंडा रक्षक तरीके पण। देही सवभाग्यम आरोग्यम देही देवी प्रमसुखम। रुपम देही जयम देही यशो देही द्विशो जही। ए प्रमाणेनी सूक औने अईश्वर्य माटेनी प्राथ्रा पड़ आ देवीने करवाथी धार्यूफर मलिशकेचे। चैत्री नवरात्री आ उपास्ना मटेनो अति उत्तम समयेचे। शत्रुभय थी पिडा थती होई, रोग थी पिडा थती होई, कोई अन्यकारणों सर्तम दे पिडा थती होई। अथवा तो तमें सूक सम्रुद्धीना इश्वर्य नी खेवना करता हो। मने लागे छे के उपास्ना मटेना आ सर्वश्रेस्ट समये माँ चामुंडा, माँ चंडिकानु आराधना आपनी चुक्कस भय मुक्त अने दूखोती मुक्त करशे। येवी शुबकामनाओ साथे जाय चामुंडे। येवी शाउड्श अने दॉपास्ट समया आसे भी झाल Сकतावने तबात करता हो। येवी ये जचीन दूश करता हो प्हान आपनी फृषयन काल छो learning